आनिया का है और वो सरब जट्ट का वादा जट्ट का वादा ऐसा कुछ कह रहा था ना का है वो गुनेकार जिसकी सजा वो खुद भुगतने वाला है गुनेगार मिल चुका है और उसकी सजा उसे ही मिले की सरब जी कुने मेरी सब पर दास्त कर लेता अब आप इसके साथ मिलकी मुझे जेल बेजा और नशे में होता है यहां पर उसकी जान भी था बाधिक वाली वी। इसके बिन विल खाती तो अब हुखसा इतना जादा था смотреть. को कि बंदूक वगए उठा लेता है और यहां पर बंदूक चलाता नहीं लेकिन मेर को कमरे में ले जाएगा और उस पर उसका करने लगए का और मेर को बुले क्या आपने ऐसा क्यों किया यहां पर और जाता हुआ इस घर का जवाहि बंढ़ा है कि अ इस नहीं हम्मत कैसे? मेरी बहन को आख लगाने की उसका यह आल करने की? पाक्टरी में आग इसने लगाई थी तो यहाँ पर मैडम जी कह कर ना उससे रुमेंटिक बात करने लगेगा यहाँ पर और उसको बोलेगा कि मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ और आप तो मेरी केटिनर केफे अब यह सारी चीजें महसूस करके ना भई हानिया का दिल तूटी जाता है क्योंकि हानिया पता है कि कितना प्यार करती है यहां पर सरब से और यह सारी चीजें जब होती है उसके साथ तो बहुत बुरा लगता है अब हो कुछ भी नहीं कर सकती है किpowånot मेरे अच्छा लड़का हो यहां पर कमरी में लॉक कर दीती यह ऐर भार आ जाती है और अचानक से सरब के पास एक फोन आता है कि फैक्टरी में आग लगी है भागता भागता फैक्टरी जाता है और यहाँ पर हानिया वगेरा सब लोग ना मेहर को डूड़ रहे क्योंकि मेहर अचानक से गायव हो गई है हानिया से सब लोग पुछते है कि कहा है सरब कहा है मेहर तो बोलती है जो बत्रा है ना मैनेजर उसने सारा चीज़ किया होता है हमने देखा ही था कि बत्रा किस तरीके से बदला लेना चाहता था मेहर से यहाँ पर और उसने बोला भी था कि मैं आज रात को देखो मेहर तुमारे साथ क्या करता हूँ तो बत्रा ने मेर को कर लिया किटनेप और यहां पर फैक्टरी में लगा दिये आगा